हुअ है रागस दो तोनों चानों के मालतम से आपके समझ एक बार फिर हाजिर हो रहा हूँ आज एक ऐसे विशह में मैं बात करना चाहता हूँ आपके साथ में कि कई लोग गाना बोलते गाना सीखते हैं कई लोग नहीं पर चाहिए सीखने के बाद में भी गाना बोल पाते हैं अच्छे से तो फिर बहुत से लोगों को ये बात होती है उनके दिमाग में कि क्लासिकल सीखना जरूरी है क्लासिकल सीखना जरूरी है जब तक किसी भी चीज़ का नॉलेज आपको पूरा-पूरा नहीं आता है तो स सन कैसे पकड़े मतलब कोई घाना जब शूरूरी होता है वह किसी नःस्टिन की द्वारा आपके कानों के पास में पूशता रहता है चाहे तान पूरा हो चाहे दबला हो चाहे डोलक हो चाहे पिल कैसी वह जो कुछ है वहलिन में, वह बे साज अब तक पकड़ःने, तब तक कोई भी आगे के सूर उसके इसाber से 53 टैंड नहीं होते अब आपका थीजा है, कि सरॉर रागदारी शीखना जरूरी है क्या रागदारी सीखना जरूरी है, रागदारी गाना जरूरी नहीं है रागदारी गाते ऊटकिती आइड की क्लासिकल शात्य संगीत के गायन को गाय जाती हो तो उस अगर जानते हो तो उस चीज का डर कम होता है कि कौन सा सा है गंधर वहां से कितना उच्छा है संगीत में जो साथ सूर होते है सारे गाम पधनिशा उसकी एक निश्चित जगात्य होती है वो आपको जो गाना गाना है उसके अंदर वो कौन से कौन से सूर कहा का एटलिस्ट आ होगे तो अब यह जो है यह जब गारे मागर सा यह जो चीज होगी है यह मैं वो सीखा हूँ और मैं उसका अंदाजा लगा सकता हूँ कि अच्छा आप इसमें सा का पे इतानपरा शुरूए जाते हैं इतानपर साथ में है दर दरार दरा दर दर अब ये चीज ये classical है क्या नहीं ये classical नहीं है ये classical जिस चीज से गाया जाता है उसके basic सूर है सारे गामा पादा जिसा है अब किसी राग के अंदर अब राग एक रसेप तो बहुत दूर की बात है आप जब लाइट में से गाओगे तो आपको इतना तो ध्यान में रहना चाहिए कि ये गाने में कौन से सूर है रागदारी ठीक है नहीं बता आपको पर वो रागदारी में जो सूर है वो गंधार कहाँ पे है रिशव कहाँ पे है मध्यम कितना उचा है ये चीज आपके दिमाग में चलते रेने ज़े अगर ये चीज नहीं चली तो गाना गाने में मुश्किल हो सकती कि सूर कम लगा तो ये कम जादा आपको किसी के बताने से नहीं खुद की दिमाग से समझ में आने चैए कि मेरा सूर यहां कम लगा यहां keywords लोगों को समझता तो है वो बोलने पाते है या फिर बताना नहीं चाहते कि आप जमा की नहीं जमा इतना जरूस जरूस पर हाँ तो अर्केस्टा में अगर आप परेश करते हों तो जैसा गाना पबलिक ने सुना है उसी टाइप आपको गाशा है उसमें यहां तक भी आपका डेरिंग हो जाता है कि भी किशुरदा का गाना है तो किशुरदा की ही आवाज में गाते हो दो उसमें वो किशोरदा एक ही थे रभी साब एक ही थे हम लोग जब गाते तो इमिटेट करके गाते तो वैसा हमको लगता है चलार है और उतनी अकल होती है उससके दिमाग में ने में जहन लेकिन सामने वाले को आपके आवाज की कौरिटी का अंदाजा उसके काम में आया होता है वो देखता है कि आपका गाना चालिस टक्के है, साथ टक्के है, साथ टक्के है, साथ टक्के है, साब लगाता है कि चुनता जैसा डिक्टो गाया की नहीं अचा आवाज डिक्टो है की वह सुना वैसा अगर गाते हो तो आप बड़े ऊचे आर्टिस्ट बिल्कुल बराबर है पबली कैसी है पर जब आप आर्टिस्ट करके सामने जाते हो तो आपको नोगों के सामने आपको आपका नौलेज कितना कम है यह अगर अगर बात दिल में लग गई तो आप वो गाने के साथ में न्याय नहीं कर सकते हैं दूसरी बार आप गाना देख कर तो कभी गाना नहीं है यह कागज ऐसा रखा है और गा रहे हैं आप बड़े-बड़े आर्टिस को देखते होंगे कि सामने स्टैंड पे वो लगा रहता है क आप्धर वो पूरा गाना देख कर नहीं गाती है वो गाना पहले याद कर रहता हैे हापे कहीं गलती ना रहे पेज़गे की टाइम करके वह सामने रक रखा हुआ है नहीं से अच्छा हमीजा इस असुर्ष मुस्ति जढू जढू करतां चाहिए में या तो कि इतना सुहाना है या कितना सुहाना है शब्द भी वहाँ पे अपना od के आ सकते हैं अंग्रे जी की जो जो देल लिखे रहते हैं हिंधी शब्द जैसे उसमें लिight डिया कि अब मरटी में रड़ आता है तो इंग्लिच में आप जो लिखो कि तो ज्छुल ज्ञुल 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 यह ज्ञुल ज्ञुल यह आपको उसका नौलेज होना चाहिए कि यह गाने में क्या है अंग्लेजी में तो ज् logr बड़ोगे कोई language आप पढ़ोगे जैसे कई गायक होते कि वो उनका language नहीं होता है और वो गाते जैसे मैं मराठी आदमी हूँ अगर मैं बंगाली गाना गाऊ तो मुझे बंगाली टोन मालूम है बंगाली भाषा मालूम नहीं है तो भाषा में मेरी गलती हो सकती है ऐसे कई गायकों की भाषा में जो हिंदी पिक्चर में गाते है जिन्होंने तबिल गाने गाये जिन्होंने बंगाली गाने गाये तो अपको भाषा का भी knowledge जो कुछ लिखा है उसका क्या अर्थ है ये समझ के जैने क्या क्या है अगर किसी language में आपको light music गाना है अगर मराठी गाना गाना है तो मराठी language का उस गाने का अर्थ क्या है उस गाने के अंदर कौन से रात का प्रयोक हुआ है या फिर कौन से सूर उसमें लगते है इसका knowledge आपके अंदरोंचे के गंधार कितना उचा है उसका शड़्ज से लेकर शड़्ज कहा है उसका गंधार कहा है मध्यम कहा है पंचम कहा है वो चीज आपके दिमाद में आनी ही चाहिए